और बच्चों क्या हाल चाल और स्वेपी इंस्ट्यूट में आपका स्वागत है मैं विक्की सिंग और मैं लेकर आ गया हूँ आपके पास आपके सामने उत्रागंड का MBBS Cut-Off only for PWD Candidates तो जो non PWD Candidates हैं वो भी चिंता ना करें चल्दी ही within two days आपकी Cut-Off भी आपके पास updated Cut-Offs आ जाएंगी वैसे तो आपकी Cut-Off में पहले अप्लोड कर चुक हूँ पर updated Cut-Off भी आपको मिल जाएंगी अब वो PWD student जो उत्राखंट से हैं उनके लिए तो वीडियो इंपोर्टन है ही लेकिन साथ में वो student जो All India से मतलब बाहर के स्टेट से कोई MBBS College देख रहे हैं पॉल इंडिया पार्टिस्पेट करना चाहते हैं तो उनके लिए भी ये वीडियो इंपोर्टन है ओके नेक्स्ट चीज जो मैं बोलना चाहूंगा रिटन फॉर्म में अगर आपको एक उट-off चाहिए तो आपको हमारे शोशल मीडिया साइट्स जैसे की टेलीग्राम, इंस्ट्रेग्राम और वाट्सेप पर ये मिल जाएंगी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इस चैनल के अबाउट सेक्शन में भी वो लिंक अवेलेबल है तो जाकर जोईन कर लो वाँ फ्री ओफ कोस्ट आपको जो चलो बच्चो सबसे पहले अगर बात करें ओके गौर्मन मेडिकल कॉलेज हल्दवानी येस हल्दवानी मेरा one second I think I have missed something yes yes I have missed AIMS रिशिकेश तो शीदा गवर्मेंट कोटेज पे आने से पहले AIMS रिशिकेश का मैं आपको बता दूँ कि 125 MBBS seat 5,856 पर यहां का fee है और important बात यह है कि स्टेट कोटा का AIMS पर कोई फरक नहीं पड़ता और इंडिया की काउंसलिंग से ही आपको AIMS मिलता है MCC काउंसलिंग के तुरू ही आप AIMS में एड्मिशन ले सकते हैं अब क्या कट ओफ है एक बार सुन लेजिए Journal PWD 400+, EWS PWD 350+, STPWD को qualifying marks पर admission हो जाएगा OBC PWD 350+, SCPWD 350+, अब ज़रा उत्राकंड के Government Colleges की बात करें सबसे पहले Government Medical College हलदवानी 125 MBBS seat 1,45,000 per year is the fee PWD seats in all India quota is not available but Journal PWD 300+, straight quota में Veer Chandrasingh Garawala Government Medical College I think I pronounced it correctly 175 MBBS seats General PWD 260+, for All India quota Government Doon Medical College Dharadun very demanded very demanded college 175 seats and fee is same or OBC PWD 300+, for All India quota and General PWD 150+, पर आपको ये स्टेट कोटा में कॉलेज मिल जाएगा मैं इन्हें क्वालिफाइंग मार्क्स के आज पास ही बोलूँगा ठीक है अब है वाई सोबन सिंग जीना गॉवर्मेंट कॉलेज I.E.M.S. 100 MBBS All India कोटा से जनरल PWD 250 प्लस रहेगा ये उन कॉलिजिस के लिस्ट है उतराखंड में जहाँ पर PWD कोटा अवेलेबल हैं तो ऐसे स्टेट वाले बच्चे जहाँ पर PWD सीट कम अवेलेबल हैं खैर वैसे तो जनरल सीट की भी 150 प्लस पर अवेलेबल हैं और सीधी सी बात है मेरा सीधा सजेशन है जिन बच्चों के नमबर 200 से नीचे हैं 200 से डाउन है वो स्टेट कोटा और All India कोटा दोनों से ही पार्टिसिपेट करें क्योंकि उनकी गेटिंग ऑफ अवेलेबल सीट इन डिफरेंट स्टेट इंक्रीज हो जाते हैं खाली स्टेट काउंस्लिंग पर अगर आप डिपैंड रहेंगे तो कहीं ना कहीं आप रिस्क ले रहे हैं 200 से कम माक्स पर वटेवर कैटेगरी यू आरे इन वटेवर कैटेगरी यू आरे ठीक है और स्टेट के अंदर अलग तरह की जो है बिटा रिजर्वेशन पॉलिसी चलती है ठीक है तो आई होप कि आप यह बात मेरी समझ गए होंगे और अगर आपके दोसों से नीचे कम नंबर है तो आल इंडिया कांसलिंग में आप स्टेट कांसलिंग के साथ पार्टिस्पेट जरूर करेंगे तो वीडियो को लाइक करें अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो इन्फोर्मिटील बगातो और एक और चीज आप चाहें तो हमारे चैनल के मेंबर बन सकते हैं जोईनिग दूग जोईनिग दिशनल पाई क्लिक द्जोईन बटन और उसके बाद बेटा मेंबर होने के बहुत सारे फायदे हैं जिसे मेंबर ओनली लाइव स्ट्रीम, मेंबर ओनली वीडियो जिससे की आपके बेटा जो questions है उनको जन्दी सॉल्ब किया जा सकता है Thanks for watching till the end.